So hi guys welcome back to Ayuribha channel. नमस्कार आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज आप लोग के साथ हम शेयर करने जा रहे हैं idli का रेसिपी। तो आप देख सकते हैं मेरा idli कितना स्पंजी और फ्लफी बना हुआ है, कितना बड़ा बड़ा इसमें बबल्स आया हुआ है। देखिए बिल्कुल स्पंजी है तो एकदम स्मूथ बना हुआ है। बस कुछ सीक्रेट्स को ध्यान में रखते हुए बनाइए, आपका भी idli इतना ही स्पॉन्जी और इतना ही मस्त बनेगा। आप हॉल देख सकते हैं कितना बड़ा बड़ा मेरा निकला हुआ है, एकदम स्पॉन्जी बना हुआ है। तो आइए ये रेसिपी आप लोग के साथ हम शेयर करते हैं। तो उड़द का दाल, अरवा चावल, चाहे तो आप idli वाला चावल भी ले सकते हैं। सांभर चटनी इसके साथ बहुत अच्छा लगता है। बस तीन चार इंग्रेडिएंट से ही ये रेडी हो जाता है। सिर्फ़ सांभर या सिर्फ़ चटनी के साथ भी आप खा सकते हैं। तो एक गिलास मेरा उड़द का दाल है, आप देख सकते हैं, तीन गिलास अरवा चावल। ये हल्का मोटा वाला चावल लेना होता है, बिल्कुल बासमती चावल नहीं लेना होता। तो उड़द के दाल के साथ ही उसमें हम थोड़ा सा मेथी का दाना डालेंगे एक चम्मच के करीब, और उसको हम छः से सात घंटे के लिए सोक कट करके छोड़ देंगे फूलने के लिए। तो ये देख सकते हैं उड़द का दाल मेरा बिल्कुल फूल करके रेडी हो गया है। साथ में
उड़द के दाल के साथ साथ मेथी के दाना भी मेरा फॉर्मेट हो चुका, फूल चुका है तो दोनों को साथ साथ हम बारीक पीस लेंगे।
साथ में
ये ये जो उड़द के दाल वाला पानी है ना, इसको हम वेस्ट नहीं होने देंगे, इसको हम रखेंगे, इसी पानी से हम दाल को फिर से पीसेंगे। ये फॉर्मेट होने में बहुत ज़्यादा कारगर होता है। ये पानी बिल्कुल भी नहीं फेंकना, इसका स्टार्च बहुत फ़ायदेमंद होता है idli के लिए। तो देखिए इसको हम बस <coughs> इसी कंसिस्टेंसी में पीस करके रखेंगे, फिर जैसा होगा पूरा बैटर मिलाने के बाद गाढ़ा पतला हम बना लेंगे। तो ये मेरा चावल और दाल पीस करके रेडी हो गया है। ये चावल भी देखिए मेरा फूल चुका है छः सात घंटे में, उसी पानी के साथ हम इसको भी पीस लेंगे, सभी को एक साथ पीस कर करके और रखेंगे एक साथ। आप घर वाला भी कोई भी चावल यूज़ कर सकते हैं, मोटा चावल होना चाहिए, एकदम बासमती नहीं होना चाहिए। ये पोहा है, इसको भी एक से डेढ़ घंटे तक हम फुला लिए हैं। इसको भी अच्छी तरीके से पीस लेंगे, इसको भी डालना है उसी में। पोहा डालने से ये होता है ना कि जो आपका idli है वो बिल्कुल वाइट बनता है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है, एकदम उजला उजला स्पॉन्जी बनेगा। तो देखिए चावल, दाल, चावल और पोहा पीस करके रेडी हो गया है। दाल में मेथी दाना था। अब इस सभी को एक साथ हम 10 मिनट के लिए इसी तरह लगातार फेंट लेंगे। आप देख रहे होंगे फेंटते फेंटते ये छोटा छोटा बबल्स आ गया है। तो जब ऐसा बबल्स दिखने लगे आपको बेटर में तो फेंटना बंद कर देना है। इसको ढक करके 9 से 10 घंटे या ओवरनाइट आप रख सकते हैं। उसके बाद ओवरनाइट रखने के बाद देखिए इस प्रकार से बबल्स आपको दिखेगा। बबल्स आपको देख रहे, देख पा रहे होंगे ठंडी का मौसम था तो बहुत बढ़िया बबल्स दस दस घंटे में ये नहीं आ पाया, लेकिन बिल्कुल अच्छी तरीके से ये फॉर्मेट हो गया था। हमारे यहाँ भी काफ़ी ठंड पड़ रही है तो साइड साइड से कहीं कहीं से बबल्स दिख रहा था, कहीं से नहीं भी दिख रहा था, लेकिन ये फॉर्मेट बहुत अच्छी तरीके से हो गया था। तो ओवरनाइट हम इसको रखे थे बेटर को, तो ये फर्मेट होकर के रेडी हो गया है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा नमक मिलाएँगे और idli बनाना हम स्टार्ट कर देंगे। तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल करके idli बनाएँगे। ये देखिए गर... <coughs> गरम पानी है, इसे उबाल चुके हैं। अब idli वाला जो मोल्ड होता है ना, उसमें हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल से गार्निश करेंगे और फिर उसमें डालेंगे बेटर। बेटर हमको बहुत ज़्यादा ओवर कर करके नहीं डालना है, बस उतना ही डालना है, थोड़ा सा खाली और फुल करके idli मेरा पूरा फूल जाएगा, ऊपर तक चला जाएगा। तो देखिए पानी पूरा उबल चुका है अच्छी तरीके से। तो इसी में हम अपना idli का मोल्ड डालेंगे। आप आप भी इसी प्रकार से बनाएँगे। idli का मोल्ड डाल करके सात से आठ मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे नहीं छोड़ना है, मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको ढक देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे छोड़ करके आठ से दस मिनट के बाद फिर हम इसको बीच में चेक करेंगे। अगर लगे कि मेरा रेडी हो गया है तो फिर निकाल देना है, नहीं लगे थोड़ा सा और इसको पकाना है। तो देखिए आठ से दस मिनट के बाद मेरा idli कितना मस्त एकदम फूला है, जितना खाली छोड़े थे उससे ओवर ओवर। तो नाइफ या टूथपिक आप किसी भी चीज़ से चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये चाकू से हम चेक किए हैं, इसमें थोड़ा भी कहीं से भी नहीं आ रहा है। तो ये बल बन करके बिल्कुल अच्छी तरीके से रेडी हो गया। देखिए मोल्ड को कितना आराम से छोड़ दे रहा है, बिल्कुल आराम आराम से निकल जा रहा है। तो idli मेरा परफेक्ट बन करके रेडी हुआ है। देखिए कितना मस्त एकदम जालीदार idli बना है। तो गाइज आप लोग भी बनाइए, खाइए, आराम से इंजॉय कीजिए। तो अगर मेरा ये रेसिपी आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट में ये बताएँ कि ये रेसिपी के इसी तरह ज़रूर ट्राई करें, बिना इनो बिना मीठा सोडा को का ये बिल्कुल इसी तरह से रेडी होगा। चटनी सांभर का रेसिपी मेरे यूट्यूब चैनल पे पहले से ही डाला हुआ है और चटनी का रेसिपी हम आगे दे देंगे किसी दिन दो तीन चटनी का। तो ये देखिए सांभर और idli और चटनी मेरा रेडी है। तो हम इसको खा करके इंजॉय करते हैं, आपको बताते हैं कि ये कैसा बना है। तो गाइज अगर आपको मेरा रेसिपी अच्छा लगता हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करेंगे। ये बहुत टेस्टी बना हुआ था, तो आप भी बनाइए, खाइए, अपने लाइफ को एंजॉय कीजिए। अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बाय।